हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे बांग्लादेश वर्सेस Zimbabwe का बीच जो टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा पाँचवा, उनके बारे में। ये खेला जाएगा बांग्लादेश और Zimbabwe का बीच और आज ही सुबह नौ बज के तीस मिनट में खेला जाएगा, यानी साढ़े नौ बजे इंडियन समय अनुसार। साढ़े नौ बजे खेले जाने वाले मैच में कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, क्या बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच, अगर बैटिंग पिच है तो कौन सा बैट्समैन चलेगा और कौन सा बैट्समैन फ्लॉप्स होगा, डर्म कार्ड यूनिक बैट्समैन के रूप में कौन रहेगा, यूनिक कैप्टन और वाइस कैप्टन के रूप में कौन रहेगा, आप अपने टीम में किसे शामिल करें, आप अपने टीम से किसे बाहर करें, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। विदाउट बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए आपको ज़्यादा समय न लेते हुए विकेट कीपर सेक्शन में बात करते हैं। विकेट कीपर सेक्शन में अभी फ़िलहाल के लिए लाइनअप में नाम लोथन दास को नहीं है और लोथन दास इस आईपीएल के दौरान काफ़ी फ्लॉप्स हो रहा था। सी मेडा का लाइनअप में नाम शामिल है जो अगले मैच में ठीक ठाक प्रदर्शन किया है, जिसके कारण सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई हो गया है। जे अली का लाइनअप में नाम शामिल है, लेकिन ये पाँच से छः नंबर में उतरेगा, जिसके कारण सिलेक्शन परसेंट लो है। और हर किसी को पता है कि बांग्लादेश का इतना विकेट ढा नहीं सकता है, लेकिन Zimbabwe भी जो स्ट्रॉन्ग नहीं है, कमज़ोर भी नहीं है, कभी भी ढा सकता है। अगर आप लोग सेब लेना चाहते हैं सेब मेडा के साथ जा सकते हैं, अगर थोड़ा रिक्सेबल लेना चाहते हैं जे अली के साथ जा सकते हैं। इन दो विकेट कीपर में से किसी को ले सकते हैं, चाहे आप लोग head to head league, small league, mega GL, GL का रिक्सी टीम, जो भी टीम लगाते हैं तो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब आते हैं बैट्समैन में। बैट्समैन सेक्शन में एन एसन खेलेगा नहीं, लेकिन रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं। इस आईपीएल के दौरान हेड टू हेड परफॉर्म नहीं करता है। टी एस्टन ओपनर करेगा, अच्छा खासा प्रदर्शन करेगा। ये तीन नंबर में बैटिंग करेगा, तीन से चार नंबर में। बी वेस्टर ठीक ठाक प्रदर्शन कर रहा है, रिसेंट के मैच में अच्छे खासे हैं, थर्ड में बैटिंग करेगा, दो नंबर में ओपनर के साथ। टी हसन ठीक ठाक बैटिंग से पॉइंट दिया है, ठीक ठाक उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। उसके बाद देखिए एन नसुक डर्म कार्ड यूनिक होगा, अगर खेलेगा तो अपने टीम में रख सकते हैं। ये चार जो है चारों बैट्समैन का रिकॉर्ड अच्छे हैं, चारों बैट्समैन में से किसी को रख सकते हैं। अगर ज़्यादा रिक्सेबल लेना चाहते हैं तो मोहम्मद उल्ला को आप लोग ले सकते हैं। मोहम्मद उल्ला भी अच्छे खासे बैटिंग करता है, लेकिन थोड़ा नीचे उतरता है, मौका नहीं मिलता है। और बांग्लादेश काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, ज़्यादातर विकेट खोता नहीं है, कम ही विकेट खोकर मैच को जीत लेता है। अब यहाँ पर चलिए इन पाँचों में से आप लोग किसी को ट्राई कर सकते हैं, चाहे आप लोग हेड टू हेड लीग या स्मॉल लीग, मेगा जीएल, जीएल का रिक्सी टीम। अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में आने से पहले मैं आप लोगों को पिच रिपोर्ट बता देते हैं। पिच रिपोर्ट जो है बैलेंस पिच है, गुड पर प्रेशर है। यहाँ पर एवरेज स्कोर एक सौ अड़तीस है। Venue Shri Bangalore international stadium Manipur Dhaka में खेला जाएगा। श्री बांग्ला नेशनल स्टेडियम मणिपुर ढाका में जो मुकाबला होगा, मेरे एक्सपीरियंस और अनुभव के हिसाब से वो हंड्रेड परसेंट बैलेंस पिच है। और यहाँ पर बात कर लेते हैं हाई स्कोर के, तो 210 बना है, 210 बना है। और लो स्कोर की बात करें तो 70 पर ऑल आउट हो चुका है। और मिनिमम बनेगा 100 से 30 से 150 तक मिनिमम बन सकता है। और हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा नहीं बिल बन सकता है। और यहाँ पर स्पिनर के अपेक्षा पेसर को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। हंड्रेड परसेंट जो है पेसर का सपोर्ट मिलता है। अगर आप अपने टीम बनाना चाहेंगे तो पेसर को रख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए हर कोई पंचानवे परसेंट एस अली का यानी रिकॉर्ड है, जिसके कारण अच्छे मैच एक मैच में तीन विकेट ढाई है, ऐसे खासे रिकॉर्ड है जिनके कारण सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हो गया है। और आज जो है सिकंदर राजा तीन नंबर में बैटिंग करेगा, स्पिनर है, खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है, इस आईपीएल के दौरान हो सकता है। अगर देखिए सैम बलिंग का लाइनअप में अभी शामिल नहीं है, सैम मेंशन अच्छा खासा इस टीम के खिलाफ करता है, हर पन का है और एक मुकाबले में खास पॉइंट नहीं दिया है, इसलिए आप लोग यहाँ पर हसन सिकंदर राजा, सेवन हर्थ, ये सब बॉलंडर, मेहदी हसन, चक्रिया, इन सब बॉलंडर का रिकॉर्ड अच्छे हैं। आप फोकर जो है अच्छा खासा प्रदर्शन किया है, इन सब में से किसी को ट्राई कर सकते हैं। चलिए मैं आप थोड़ा ग्रैंड लीग का रिक्सेबल टीम बनाते हैं, तो उससे पहले मैं आप लोगों को एक और बात बता देते हैं। यहाँ पर आपस में हेड टू हेड मुकाबले इस ग्राउंड पर कुल मिलाकर सत्तर मुकाबले हुए हैं। सत्तर मुकाबले में से तैंतीस मुकाबले जो है बैटिंग फर्स्ट करने वाले जीते हैं और सैंतीस मुकाबले जो है बैटिंग सेकंड करने वाले जीते हैं। यानी फर्स्ट जो टीम टॉस जीतेगा वो बॉलिंग करने के फैसला लेगा, लेकिन फर्स्ट इनिंग या सेकंड इनिंग दोनों इनिंग में अच्छा खासा प्रदर्शन कर लेता है बैट्समैन और बॉलर, इसीलिए फर्स्ट और सेकंड का खास मैटर नहीं रखता है। लेकिन आप अपना टीम क्लियर करने वक्त क्या गलती करते हैं ये मैटर लगता है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देते हैं, दोनों टीम आपस में लगभग हेड तेईस मुकाबले खेले हैं। तेईस मुकाबले में से जो है सत्रह सोलह मुकाबले Bangladesh जीते हैं और सात मुकाबले Zimbabwe जीते हैं। कुल मिलाकर तेईस मुकाबले आपस में दोनों टीम खेले हैं। इस कंडीशन पर साफ-साफ नज़र आता है कि Bangladesh काफ़ी स्ट्रोंग है Zimbabwe की उपेक्षा में। ये पिच भी बैलेंस है, गुड प्रेशर है। तो चलिए आप लोग अपने टीम में इन सब में से किसी को ले सकते हैं, लेकिन रिकॉर्ड की दृष्टि से काफ़ी अच्छे हैं, इसलिए इन सब में से आप लोग किसी को ले सकते हैं। ये आठ बैट्समैन में से आप लोग किसी बैट्समैन को ट्राई कर सकते हैं, आपको अच्छे खासे पिक रहने वाला है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं इम्पोर्टेंट जो है इन सब में से। अब आते हैं बॉलर सेक्शन में। बॉलर सेक्शन में भाई टी आमिद काफ़ी लाजवाब प्रदर्शन करता है, मोहम्मद रहमान ठीक ठाक प्रदर्शन करता है, बी रंजन इस टीम के खिलाफ अच्छा प्रदर्शन करता है, आर नागरा ठीक ठाक कर लेता है। आज जो है एस असलम का नाम शामिल है, लेकिन एक टीम में एक विकेट लिया है। जुएरी ठीक ठाक प्रदर्शन करता है, मोहम्मद सफुद्दीन करता है ठीक ठाक है। इसके बाद देखिए टी ओ एस टी के लाइन में नाम शामिल है, हो सकता है ड्रम कार्ड यूनिक के रूम में रख सकते हैं, टी असलम को भी है। इन सब में से किसी को भी ट्राई कर सकते हैं। अगले मैच में दोनों ड्रम कार्ड यूनिक होगा और अच्छे खासे पॉइंट देने वाला होगा। अब ये देखिए आठ बॉलर है, आठ बॉलर का रिकॉर्ड अच्छा है, जिसमें से आपको तीन बॉलर से मिलेगा और चार बॉलर ड्रम कार्ड यूनिक होगा और दो मीडियम होगा। चलिए अब यहाँ पर बात कर लेते हैं टीम बनाकर, टीम बनाने वक्त किसे रखना चाहिए किसे नहीं। देखिए मैंने अपने विकेट कीपर में जे अली को लूँगा, सिलेक्शन परसेंट लो है, अगर एक आध दो कैच पकड़ लिया है तो ठीक ठाक उम्मीद लगा सकते हैं। बैटिंग भी लाजवाब करता है और बैटिंग से फ्लॉप्स होगा तो विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देगा, कंपटीशन लो होगा। मैं ग्रैंड लीग का रिक्स टीम बनाता हूं, अगर आप लोग ग्रैंड लीग का सेफ टीम बनाते हैं तो एवर्टन को साथ जा सकते हैं।
अब यहाँ पर आते हैं बैट्समैन में। बैट्समैन में इम्पोर्टेंट जो बैट्समैन है वो खेलेगा टी हसन और टी वेस्टर्न, इन दोनों में से किसी को ट्राई कर सकते हैं। अच्छे खासे हैं, बैलेंस पिच है तो इन सब में से कोई चल सकता है। इन तीनों बैट्समैन में से आप लोग लग सकते हैं, एन एस खेलेगा नहीं, लेकिन इन चारों को रख सकते हैं। मैं अभी फ़िलहाल के लिए तीन बैट्समैन को लिया हूँ। तीन बैट्समैन लेने के बाद देखिए ऑलराउंडर सेक्शन में शादाब खान को लिया हूँ और इम्पोर्टेंट ऑलराउंडर जो है एस सक्रिया को लिया हूँ, आर हसन को लिया हूँ। अब फोकर जेवन को लिया हूँ, लाइनअप में नाम शामिल है, दस परसेंट सिलेक्शन है। जे वेल खेलेगा तो मैं अपनी टीम में स्पिनर लूँगा, लेकिन जे वेल के जगह फोकर जवन को लूँगा, आर हसन एस सक्रिया को मैं ज़रूर लूँगा। मैं चार ऑलराउंडर लिया हूँ। चार ऑलराउंडर में से अब आते हैं बॉलर सेक्शन में। टी हामिद को लिया हूँ। टी हामिद को लेने के बाद देखिए ज्वेरी को लिया हूँ। ज्वेरी को लेने के बाद मोहम्मद उद्दीन को लिया हूँ। यहाँ पर देखिए तीन जो है बॉलर लिया हूँ। तीन बॉलर में से एक जो है जिम्बाब्वे को लिया हूँ, दो Bangladesh को लिया हूँ। और यहाँ पर चार ऑलराउंडर लिया हूँ। चार ऑलराउंडर में तीन जो है Bangladesh को लिया हूँ, एक Zimbabwe को लिया हूँ। अब यहाँ पर देखिए मैं तीन बैट्समैन लिया हूँ। तीन बैट्समैन में से दो यहाँ लिए हैं Bangladesh के, एक लिए हैं Zimbabwe को। इस तरह से मैं एक विकेट कीपर लिया हूँ जो कि जय अली के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पर देखिए मैं नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखिए कैप्टन और वाइस कैप्टन। आज के मैच में सेफ कैप्टन और वाइस कैप्टन रहने वाला कौन है? देखिए सेफ कैप्टन टी हेस्टम रिकॉर्ड की दृष्टि से अच्छे हैं, अच्छे खासे प्रदर्शन किया है, लेकिन यहाँ पर बॉलर का बोलबाला है, तो बॉलर का बोलबाला है तो आप यहाँ पर किसे कैप्टन और वाइस कैप्टन दे सकते हैं। आज मैं अभी फ़िलहाल के लिए टी उनको कैप्टन देता हूँ। वाइस कैप्टन के रूप में शादाब खान या फोकर जबन, इनमें से आर ओसो को वाइस कैप्टन देते हैं। दोनों स्पिनर है, अगर बॉलिंग कराया जाए तो इसे मैं थोड़ा ग्रैंडली का रिक्सी टीम है तो कैप्टन इसे देता हूँ और वाइस कैप्टन इसे देता हूँ। अगर आप लोग सेफ कैप्टन देना चाहते हैं तो एस अली हसन को दे सकते हैं, वाइस कैप्टन टी हम इसको दे सकते हैं, अच्छे खासे हैं। मैं यहाँ पर कैप्टन के रूप में टी अहमद को दूंगा और वाइस कैप्टन के रूप में एस सक्रिया को मैं दे सकता हूँ, क्योंकि दोनों अच्छे खासे हैं, दोनों बॉलिंग करने का मौका मिल सकता है। अब सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है, ध्यानपूर्वक देखिएगा मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहेगा। मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।